तो कल फाइनली d23 expo में marvel वालों ने secret invasion का ट्रेलर लॉन्च कर ही दिया। वैसे कल d23 से सब लोग और भी बहुत कुछ एक्सपेक्ट कर रहे थे, लाइक फैंटास्टिक फोर का कास्टिंग या फिर एक नए हल्क के मूवी का अनाउंसमेंट। बट ये सब तो दूर की बात है, उन्होंने किसी भी मूवी का फुटेज नहीं दिखाया हमें। हाँ, हमें उधर मौजूद लोगों को बहुत एक्सक्लूसिव फुटेजेस जरूर दिखाया गया। चलो अब secret invasion पे आते हैं। तो जिन्हें नहीं पता कि secret invasion क्या चीज है, मैं बता दूं ये marvel comics का एक बहुत बड़ा इवेंट है जिसमें हमें पता चलता है कि अर्थ के बहुत सारे heroes like Black Bolt, Spider Woman, Ant Man, ये सब असल में स्क्रल्स है। और बस यही नहीं, इनके अलावा भी बहुत सारे हीरो स्क्रल्स पाए गए थे। गवर्नमेंट की इंपॉर्टेंट पोजीशंस पर और शील्ड के एकदम अंदर तक भी पहुंच गए थे ये लोग। Basically the earth was totally infiltrated by Skrulls. पर फिर निक फ्यूरी सेवियर की तरह आते हैं और सारे हीरोज को असेंबल करके स्क्रल्स को मार भगाते हैं। कॉमिक्स में secret invasion शुरू हुआ था स्क्रल्स के प्रिंसेस वेरांके की वजह से, जिसे अर्थ के superhero से बहुत नफरत था। बट I don't think कि mcu के secret invasion में ऐसा कुछ होगा, क्योंकि ट्रेलर के एंड में निक फ्यूरी बोलता है that he is the last person standing between the Skrulls and what they want. अब वो लोग क्या चाहते हैं वो तो हमें ट्रेलर में नहीं बताया और हमें शायद शो आने तक पता चलेगा भी नहीं उस चीज के बारे में। बट इतना तो कंफर्म है कि mcu में secret invasion इसी मिस्टीरियस चीज की वजह से शुरू होने वाला है और इस चीज के बारे में थ्योरी सेक्शन में बातें करेंगे। अब ट्रेलर में हमें इसके साथ साथ Emilia Clarke, Olivia Colman, Ben Mendelsohn और किंग्सली बेन अदीर के कैरेक्टर्स के भी फर्स्ट लुक दिखते हैं। वैसे ये लोग तो स्क्रल्स है इधर, ये अच्छे से समझ आ रहा है, पर क्या ये लोग इविल है वो तो वक्त ही बताएगा। Ben Mendelsohn is playing Talos the Skrull, जो कि इतने दिनों से अर्थ में निक फ्यूरी बन के घूम रहा था। ओलिविया कोलमैन का कैरेक्टर तो प्योर इविल लग रहा है मेरे को, एंड हो सकता है कि यही इस शो की मेन विलेन हो। लास्टली एमिलिया क्लार्क, इनके कैरेक्टर के बारे में ज्यादा कुछ तो पता नहीं गया, लेकिन स्टार्टिंग में ये तो निक फ्यूरी के साथ ही रहेगी। नाउ लेट्स जस्ट होप कि ये शो के एंड में संकी बन के सबको मार ना दे। बाकी ट्रेलर में हम लोग और भी बहुत सारे मस्त मस्त एक्शन सीन्स देखते हैं and I am pretty sure कि शो के एक्शन सीन्स को देख के हमें बहुत मजा आएगा। अब आते हैं प्रेडिक्शंस और थ्योरीज पे। तो मैंने कुछ देर पहले जो स्क्रल प्रिंसेस वाला सीन बताया था वो होना मुश्किल तो लग रहा है पर इम्पॉसिबल नहीं है। ये हो ही सकता है कि ओलिविया कोलमैन का जो इविल कैरेक्टर है ये असल में स्क्रल प्रिंसेस हो, और अगर marvel वाले हमें थोड़ा ज्यादा शौक देना चाहते हैं, हो सकता है कि एमिलिया क्लार्क के कैरेक्टर को स्क्रल प्रिंसेस बना दे वो लोग। अब आते हैं उस मिस्टीरियस चीज पे। ट्रेलर के एक सीन में हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे गाड़ियां कहीं जा रहे हैं एक डिफेंसिव वैन को प्रोटेक्ट करते हुए। अब ये हो सकता है कि स्क्रल्स को जो चीज चाहिए वो उसी वैन के अंदर हो, बिकॉज उसी सीन में हम लोग देखते हैं कि कोई उन गाड़ियों पे हेलीकॉप्टर से हमला कर देता है। सिंस secret invasion एक काफी बड़ा इवेंट होगा, आई एम प्रिटी श्योर कि इसके इफेक्ट्स marvel के दूसरे प्रोजेक्ट्स के ऊपर भी पड़ेंगे। अगर तुम पूछते हो कौन से project, I have to say Captain America New World Order and Thunderbolts. Okay so hear me out, जिस चीज के पीछे स्क्रल्स भाग रहे हैं हो सकता है कि वो कोई गवर्नमेंट सीक्रेट हो, एंड सिंस अब पावर ब्रोकर यानी शैरन कार्टर अमेरिका वापस आ चुकी है, इट इज पॉसिबल कि अब वो स्क्रल्स की मदद करे उस गवर्नमेंट सीक्रेट को पाने के लिए। बट उससे भी मजेदार एक पॉसिबिलिटी हो सकता है अगर हमें दिखाया जाता है कि शैरन कार्टर असल में एक स्क्रल है। ये theory Falcon and the Winter Soldier के वक्त भी बहुत पॉपुलर हुआ था और अब फाइनली secret invasion के वक्त ये सच भी हो सकता है। एंड अगर ये सच हो गया, Secret Invasion will directly connect to Captain America 4। और हाँ, अगर तुम भी शैरन कार्टर की तरह एक स्क्रल नहीं हो, चैनल को सब्सक्राइब करो जल्दी से। Now let's move on to the Thunderbolts part. Secret Invasion के कॉमिक्स में वाल का भी बहुत बड़ा रोल था क्योंकि वो मैडम हाइड्रा थी उधर, इधर भी हो सकती है, who knows. एंड मुझे लगता है mcu में secret invasion के सारे इवेंट्स thunderbolts में जाके खत्म होगा। रुको मैं समझाता हूँ। फेज फोर के स्टार्टिंग से ही mcu में दो तरीके के स्टोरीज चल रहे हैं देखा जाए तो। पहला कॉस्मिक या मल्टीवर्सल लेवल जिसमें Loki, Doctor Strange, Eternals, Love and Thunder जैसे प्रोजेक्ट्स आते हैं, और दूसरा ग्राउंड लेवल जिसमें Falcon and the Winter Soldier, Hawkeye और शी हल्क जैसे प्रोजेक्ट्स आते हैं। सो माय थ्योरी इज कि जैसे ये मल्टीवर्सल लेवल वाले स्टोरीज जाके खत्म होंगे सीक्रेट वॉर्स में, वैसे ये ग्राउंड लेवल स्टोरीज जाके खत्म होंगे thunderbolts में। मतलब स्क्रल्स का invasion, power broker, corrupt government और सिटी माफियाज, इनको रोकने के लिए ही आगे आएगी thunderbolts की टीम, जो कि स्टार्टिंग में शायद थोड़े इविल होंगे but in the end they will save everyone because all of them are anti heroes not pure villains. शायद दो लॉयर्स भी आ जाए मदद करने। हमें अब ये भी पता चल चुका है कि captain America 4 के एंड में ऐसा कुछ होगा जिसके वजह से बकी सैम को छोड़ के thunderbolts को ज्वाइन कर लेगा। बाय द वे marvel, ये पूरे टीम का लाइनअप अनाउंस करना जरूरी था क्या? जीमो, रेड हल्क और एबोमिनेशन के बिना इनका क्या होगा मुझे सच में नहीं पता। वैसे रेड हल्क से याद आया, mcu में बहुत जल्द एक वर्ल्ड ब्रेकर हल्क मूवी आ रहा है, उसके बारे में जानने के लिए ये वाली वीडियो देख लेना। मैं मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।